हेलो, स्वागत है हमारे YouTube channel bsc nursing में। मैं आपको बेसिक anatomy के बारे में बताऊंगी, इसका मीन्स क्या होता है, इसके फादर कौन है और हमारी बॉडी का फॉर्मेशन कैसे होता है। anatomy का मीन्स है study of structure in body. इसके फादर है अर्नोल्ड बेरियस। इसका और ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है बॉडी का, पहले एटम्स बनते हैं, atom atom group of molecules बनते हैं, ग्रुप ऑफ मॉलिक्यूल सेल का फॉर्मेशन होता है, ग्रुप ऑफ सेल मिलके टिश्यू का निर्माण करती है, टिश ग्रुप ऑफ टिश्यू मिलके ऑर्गन का निर्माण करती है, ऑर्गन मिलके एक सिस्टम सिस्टम का निर्माण करती है और सिस्टम एक बॉडी का, एक पूरी ह्यूमन बॉडी का निर्माण करते हैं। ये हमारा बेसिक anatomy का इंट्रोडक्शन है। इसमें इंट्रोडक्शन में पहले सेल आती है, जैसे कि anatomy, anatomy के अंदर एक सेल, सेल क्या होती है, cell is a structure and functional smallest unit होती है ह्यूमन बॉडी की। ये एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी ह्यूमन बॉडी। सबसे पहले सेल, सेल टर्म किसने दी थी, रॉबर्ट हुक ने। इसे कोरक सेल में विजुअलाइजेशन किया था। इसकी साइज कितना होता है, cell maximum thirty mu ovum, females ovum होता है और स्मॉलेस्ट होता है लिम्फोसाइट सेल, सबसे स्मॉलेस्ट सेल होती है जिसमें प्रेजेंट होती है। स्टडी ऑफ सेल को क्या कहते हैं हम, साइटोलॉजी कहते हैं। Cell structure, structure of cell, structure of cell mainly तीन टाइप की होती है, cell membrane, cytoplasm, cell organ. Cell membrane कैसी होती है, सेल मेम्ब्रेन सेल के आउटर कवरिंग में, आउटर कवरिंग में पाई जाती है। इस ये लिपिड, फॉस्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल से और कार्बोहाइड्रेट आदि से मिलकर बनी होती है सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन एक थिकनेस और आउटर कवरिंग होती है सेल के, जो हमारी सेल को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। प्रोटीन हमारे मतलब सेल के अंदर प्रोटीन पचपन परसेंट पाई जाती है और फॉस्फोलिपिड पच्चीस परसेंट होता है, कोलेस्ट्रॉल तेरह परसेंट होता है, अदर लिपिड होता है फोर परसेंट होता है और कार्बोहाइड्रेट थ्री थ्री परसेंट इसमें पाया जाता है सेल के अंदर। साइटोप्लाज्म क्या होता है, साइटोप्लाज्म सेल के अंदर एक खाली स्थान होता है जिसके अंदर फ्लूइड भरा होता है, उसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। सेल ऑर्गन, सेल ऑर्गन क्या होती हैं, सेल ऑर्गन जिस सेल के अंदर जो ऑर्गन्स पाए जाते हैं उसे सेल ऑर्गन कहते हैं। जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया का इंपॉर्टेंट ऑर्गन ऑर्गेनल्स होता है जो हमारी बॉडी को एटीपी एंड एनर्जी प्रोवाइड करता है, जो मेटाबॉलिक मेटाबॉलिक में हेल्प भी करता है। न्यूक्लियस क्या होती है, जो जेनेटिक मटेरियल और होती है इसके अंदर जो हमारी जेनेटिक मटेरियल जैसे कि हमारे डीएनए हो गया, आरएनए हो गया, ये हमारी करेक्टरिस्टिक्स को निर्धारित करते हैं। लाइसोसोम कहते हैं इसे, लाइसोसोम को सुसाइडल बैग कहते हैं। इसमें एक एंजाइम पाया जाता है जो क्या करता है कि उसके भी हानिकारक एंजाइम होता है उसको कलेक्ट करके रखता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी जो ऑर्गेनल्स है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर आउटर कवरिंग होती है न्यूक्लियस के अंदर। ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर रेटिकुलम टू टाइप की होती है, स्मूथ रेटिकुलम और रफ रेटिकुलम। स्मूथ तो होता है जिसमें लिपिड, ये कार्बोहाइड्रेट ये पाई जाती है, और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिस पे राइबोसोम पाया जाता है। राइबोसोम को, राइबोसोम एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है सेल के अंदर। राइबोसोम क्या होता है? राइबोसोम एक इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं, जिसे ये सेल को प्रोटीन एंड एनर्जी एनर्जी प्रोवाइड करवाती है सेल को। इसलिए सेल की तीन तीन मेम्ब्रेन तीन स्ट्रक्चर होती है, जैसे सेल मेम्ब्रेन हो गई, साइटोप्लाज्म हो गया, और हम अगले नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।